और गिरीडी से बड़ी खबर है पीरतान प्रखंट मुख्याले में बीजेपी का धर्ना प्रदर्शन विधाग दल के नेता बाबुलाल मरांडी धर्ना में शामल हुए धर्ना प्रदर्शन में दोनों पूर्वसांसद और पार्टी नेता मौजूद थे और गिरीडी से हमारे सहयोगी श्रीकांत हमारे साथ जुड़ चुके हैं श्रीकांत आपसे जाना चाहेंगे थोड़ी देर पहले बीजेपी का धर्ना प्रदर्शन शुरू हुआ था जहां पर बाबुलाल मरांडी भी मौजूद रहे और राजय सरकार के खिलाफ ये धर्ना प्रदर्शन हुआ। जो वादा खिलाफी की है जो आरोप लगा रही है भाजपा उन सभी मुद्दों को लेकर भाजपा लगातार जो है अब मुकर हो चुकी है और धरना परदर्शन के माद्यम से वो अपना बिरोध दर्ज करा रही है हलाकि आज गारिकरम जिला जो है गिरिडी उसके पीटान परखंड के परखंड मुख्याले में आयोजिता जहाँ पर सूबे के पूरु मुक्वंत्री सा भाजपा बिधायक दल के नेता बाबुलाल मरांडी खुद मौजूद रहें कारिकरम में गिरिडी के जो सांसद है पूरु रविंदर पांडे और रविंदर राय पूरु पूरु सांसद को डर्मा गिरिडी के पूरु बिधायक नर्वेस आबादी हो या दिने स्यादों कि हम बात कर लें या फिर चुन्नुकांत या जिला अध्यक्ष महादेयो दु प्राइवल वोड बैंक है तो अब जो भाजपा एक और हम देख रहे हैं जर्नाफ परदर्शन के माद्यम से कि भाजपा एक तरीके से धीरे धीरे जो है पूरु की तैयारी शुरू हो चाहे बाजपा की हम बात कर लें या जेमें की बात कर लें अब धीरे दीरे चुकि चली जाएंगी हाला कि आज जो बिरोध परदर्शन था उसमें बाबुल अलमरांडी जो मुख्य बाते कहीं है उन्होंने कहा है कि जिस तरीके से जो सत्ता पक्ष के नेता चाहे वो कॉंग्रेस के नेता नहों या फिर जर्खन मुक्ती मोर्चा के नेता होंने हाल के दिन मे जो सत्ता पक्ष के नेता बयान बाजी कर रहे हैं वो उनकी बौखलाहाट का नतीजा है तीन साल बीद गया है और फिर से जनता के बीच में जाना है तो एक बौखलाहाट के रूप में वो इन बयानों को ले रहे हैं और राज की जनता सब कुछ अपने आँखों से देख र कि लोगतंत्र के सरोपरतम मालिक है और मालिक की अदालत में आफ फैसला होगा कि आखिर किस सरकार ने कितना विकास किया है या छला है या पिर जन विरोधी सरकार रही है लेकिन भाजपा जो है अब मुखर है और अलग-अलग प्रखंड मुख्यालों के दर्ना-प्रदस्वन के माध्यम से जो है वो सरकार को घेजनी की भी तैयारी कर रही है और अलग-अलग मुद्दो को लेकर भी वो लगातार जो है सरकार पर हमला वर नजर आ रही है आरती इसी कड़ी में जो है आज पीटार प्रखंड में आज यह कारिक्रम अजित था और यह कारिक्रम आगे भी आज च्यारी रहेगा अलाग-अलग प्रखंड就到 में तो आज जिस तरीके से बाबला मरांडी यहांँ पर इस कारिक्रम में शरीक हुए हैं और आज के अलग-अलग प्रखंड वे प्रहिपने भी उसका आप अपने अपने हिसाब से कीजिए चाहे वो प्रकंड की बात हो पंचायत की बात हो जिस तरीके से जो हालात बन गए है राज के उसका ध्यानाकरिष्ट करनाने के लिए बाजपा का कहना है कि वो जनता के बीच ही जाएगी जनता के अदालत में जाएगी अलाकि इस पूरे घटना करमपद जिस तरीके से बाजपा धरना दे रही है उसको सरकार जो सत्ता पक्ष है वो मैजिक नो टंकी बता रहा है सत्ता पक्ष का कहना है कि धरना प्रदैशन से कुछ होने वाला नहीं है सरकार अपना काम कर रही है और सरकार भी लगातार जनता के कल्यानकर योजनाओं को जनता के बीच लेकर आ रही है तो अब हम कह सकते हैं कि जिस तरीके से तत्ता पक्ष या विपक्ष जनता के बीच में जाकर कारिक्रम की शुरुआत कर चुके हैं तो आरती एक तरीके से आप देख लिज़े दोजार तेईस का समापन अपसे एक दिर महीने में समाप्त हो जाएगा तेईस की शुरुआत अपसे कुछ दिन में हो जाएगी और 24 में लोग सभा का चुना होना है तो एक तरीके से हम कहें तो दीरे दीरे जो बिसात बिचनी है राजनीतिक बिसात उसकी बिसात बिचने लगी है दीरे दीरे खिलाडी मैदान में होंगे चौसर सजाए जाएंगे रनीतिया बनाई जाएंगी तो अब जो महौल आपको देखने को मिलेगा आरती वो इसी तरीके का महौल चाहे पंचायत हो या परखंड हो या परदेश हो हर आर आपको जो है राजनीतिक जो बयान बाजियां है वो तल खोती चली जाएंगी जो राजनीतिक जो बयान बाजी अभी हाला के शुरू हुई है राज में उसको आप देखी सकती है और धीरे धीरे जो नतीजा है इसका नतीजा तो अब जनता की अदालत महीं होना है लेकिन अपने अपने तरीके से सभी राजनितिक दल अब जनता के बीच महुच रहे हैं और जनता के बीच महुच के ही वो अपनी बातों को रख रहे हैं और अपनी बातों को समझाने और बत बिल्कुल श्रीकान शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए तो आज बीजेपी का धन्ना प्रदर्शन गिरिडी में हुआ राज्य सरकार के खिलाव